नमस्कार दोस्तों, अमित शाह और yogi adityanath ने ऐसी रणनीति तैयार कर ली है कि विपक्ष के नेताओं के पसीने छूट जाएंगे। यूपी की 80 लोकसभा सीटें, बिहार की 40 लोकसभा सीटें, सारा खेल यहीं से बनेगा भी और बिगड़ेगा भी। और इसीलिए Modi ने अपने इन दो धुरंधरों को मैदान में उतार दिया है और INDIA Alliance के पसीने कैसे छुड़ा रहे हैं सबको समझेंगे। देखिए, यूपी की अगर हम बात करें तो INDIA Alliance कहाँ है, बिहार की बात करें तो INDIA Alliance कहाँ है, थोड़ा समझाइए दर्शकों को कि क्या हालत हो गई है।
देखिए, अमित शाह जिस तरह से रैली कर रहे हैं बिहार में, सिर्फ बिहार में अब रैलियों का रेला लगा दिए हैं, उस बिहार में कर रहे हैं जहां INDIA Alliance का नींव पड़ा है, वहां से उसकी जमीन को तुम ध्वस्त करने के लिए और पूरी तरह से चालीसों के चालीसों सीट जीतने के लिए अगर यूपी और बिहार NDA जीत जाती है तो सरकार बनाने में कोई बाधा नहीं पहुंचेगी। देखिए, खेल और राजनीति में कब पासा पलट जाए इसको आप कभी नहीं कह सकते कि मेरी ही जीत होगी खेल में या राजनीति में। उसके लिए मजबूत तैयारी करनी पड़ती है और मजबूत तैयारी कौन करता है? धुरंधर खिलाड़ी। और धुरंधर खिलाड़ी कौन है भाजपा में भी? योगी का, अमित शाह, ये दो लोग धुरंधर खिलाड़ी खिलाड़ी माने जाते हैं चुनाव जीतने और जितवाने में। अभी क्या है, अभी पूरे देश में चुनाव जीतना है और देश में कहाँ ज़्यादा चुनाव जीतना है तो बिहार में, यूपी में। और यूपी की आप जो बात कर रहे थे, यूपी में INDIA Alliance कितनी मजबूत है? यूपी में INDIA Alliance में कांग्रेस ज़्यादा मजबूत तो है नहीं।
प्रियंका गांधी कभी-कभी रैलियां करती दिखती हैं।
अरे उनकी रैलियां के क्या कहना, उस सपा के बदौलत ही सभी रैलियां होती हैं। वहाँ ओनली फॉर सपा ही है।
हम्म।
सपा की स्थिति अभी क्या है, एक उपचुनाव जीतने के बाद उत्साहित तो हो गए हैं सपा, पर जमीनी हकीकत क्या है वहाँ की?
सपा के अंदर भी लड़ाई है, अपने चाचा से Akhilesh Yadav की लड़ाई है।
सब वो तो शुरू से लड़ाई होते जा रही है, पर जमीनी लड़ाई कार्यकर्ताओं से अभी जो हम कह रहे थे ना कि अमित शाह कार्यकर्ताओं में उत्साह भर देते हैं, उनके में उनके जो उत्साह भरने वाला नेता है उनके खुद में उत्साह नहीं है, क्योंकि वो जमीनी के नेता है ही नहीं।
हम्म।
Akhilesh Yadav वो जमीन के नेता है ही नहीं, कार्यकर्ताओं को जोड़ नहीं पाते जैसे मुलायम सिंह यादव जोड़ पाते थे।
हम्म।
तो सपा वहाँ एक है भाजपा के लिए, NDA के लिए, पर मजबूत होकर भी कमजोर है।
मजबूत होकर भी कमजोर है,
ये बहुत अच्छी लाइन आपने रखी है, मजबूत होकर वो कमजोर है सपा वहां पर। वहां एक तरह से NDA को कहिए ना बहुत बहुमत मिलने वाली है। मतलब 2014 और 2019 की अपेक्षा 2023 में अच्छी सीट भाजपा लाएगी।
क्योंकि इसके, इसके पीछे कहीं ना कहीं yogi adityanath का वो जमीनी काम है।
बिल्कुल बिल्कुल जमीनी काम है और जमीन के नेता हैं, और उसके साथ वहाँ के भाजपा के कार्यकर्ता, संघ के और संघ के जितने भी संगठन हैं उनके लोग, जिस तरह से भाजपा अभी वहाँ काम कर रही है, वहाँ की सरकार जिस तरह से काम कर रही है, तो उसका बड़ा असर देखने को मिल, मिल रहा है।
हम्म।
अभी जो देखिए, जो चाटुकार्ता पत्रकार है INDIA Alliance का, जो जो इधर INDIA Alliance की वाह वाही करते हैं हमेशा, वो बोल रहे हैं कि एक उपचुनाव से जीत हो जाएगी लोकसभा चुनाव में।
देखिए, अभी वहां पर कुछ समय पहले हम्म।
पता नहीं उनका एनालिसिस कैसा होता है, उनका सर्वे कैसा है, उनका आंकड़ा कैसा है, पता नहीं, पर जमीनी हकीकत यही है कि सपा वहाँ मजबूत होकर कमजोर है और NDA वहाँ जीत रही है और NDA में कई सहयोगी दल आ गए हैं जिससे NDA और बहुमत पर जीतेगी।
हम्म। देखिए, हमने ये भी देखा जो रणनीति की अगर हम बात करें कि कुछ समय पहले ही वहाँ नगर निकाय चुनाव हुए थे और बीजेपी को भारी जीत मिली थी। वजह थी yogi adityanath, क्योंकि निकाय चुनाव में भी हम देख रहे थे कि वो रैलियां कर रहे थे और ख़ास तौर पर जो सरकार ने जनता के लिए किया है उन कामों को वो खुलकर बता रहे थे और ये भी बता रहे थे कि आगे वो क्या करने वाले हैं।
हाँ, ये तो योगी योगी जी में ये बड़ी बात है, वो बताते हैं कि आगे क्या करने वाले हैं और डंके की चोट पर बोलते हैं।
हम्म।
कोई डर नहीं, कोई भय नहीं, कोई लाप लपट नहीं, कोई ऐसा नहीं कि क्या मीडिया में हेडलाइन बनेगा, कोई इस तरह नहीं करेंगे करेंगे।
हम्म। राम मंदिर का मुद्दा भी बड़ा मुद्दा है।
और राम मंदिर का मुद्दा तो बड़ा है, ये तो मुद्दा इसको हम और साइड में लाते हैं। ये हम अभी बात करें राम मंदिर पूरे देश के लिए एक बड़ा मुद्दा है, यूपी के साथ साथ पूरे देश के लिए एक बड़ा मुद्दा है।
हम्म।
उसके साथ यूपी के लिए हम सिर्फ बात कर रहे हैं अभी।
हम्म।
यूपी में योगी और देश में Modi पूरा चर्चा है और ये दोनों में जो सामंजस्य स्थापित करने वाले अमित शाह।
हम्म। हम्म।
और
कई लोग ऐसे चला रहे हैं खबरें कि नहीं अमित शाह और योगी में थोड़ी अनबन है, ईगो की लड़ाई चल रही है।
अरे नहीं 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 नहीं, Modi के दो बड़े धुरंधर हैं ये ये विराट कोहली और महेंद्र सिंह धोनी हैं।
हम्म। हम्म।
एक को बिहार मिला है, एक को यूपी मिला है, दोनों जीत के दिखाएंगे।
हम्म। हम्म।
जिस तरह से बिहार में अमित शाह रैली कर रहे हैं, आज उनकी जो रैली हुई है, आज रैली में जिस तरह से उन्होंने भाषण,
उनकी रैली के पीछे की रणनीति थोड़ा समझा सकते हैं आप कि अमित शाह की चाल क्या है?
अब बिल्कुल बिल्कुल देखिए वो रैली कहाँ कर रहे हैं, रैली जहां भाजपा थोड़ी आंकड़ा से कमजोर है, थोड़ी उन वोट वोटों से कमजोर है, थोड़ी कार्यकर्ताओं से कमजोर है, वहां अमित शाह रैली कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और रैली जब करते हैं ना तो जगह देखिए विधानसभा मतलब मुख्यालय से हट हट कर सीमांचल एरिया में कर रहे हैं, जहां मुस्लिम बहुल इलाका है, वहां भी साध रहे हैं कि हम आपके लिए क्या किए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
आज चर्चा है हो रही है उनकी बात, तेल पानी की जो हुई चर्चा, या नीतीश लालू की गठजोड़ की चर्चा हुई, विकास की बातों की चर्चा हुई, हवाई अड्डा बना रहे हैं, एम्स बना रहे हैं, इतने पुल पुलिया बना रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं और क्या करने वाले हैं, इसकी चर्चा लोगों को सामने एक विजन हो जाता है।
हम्म।
अमित शाह जब बोलते हैं ना, और INDIA Alliance की भी सीमांचल में महागठबंधन की, ये उनके पास क्या विजन था? Modi हटाओ, Modi हटाओ, Modi हटाओ। देश में सिर्फ Modi हटाने से देश का विकास हो जाए तो Modi को तो लगता है खुद से हट जाना चाहिए, पर ऐसा नहीं है। जिस तरह से विजन रखते हैं, बात अपनी रखते हैं अमित शाह ना, उसके पीछे एक दम रहता है, लोगों को जुड़ते हैं। तो हम बता रहे थे कि Modi के दो धुरंधर मैदान जंग में उतर चुके हैं।
हम्म।
अमित शाह ने तो पहले अपना तब ओपनिंग बैटिंग कर रहे हैं, वो बिहार से उन्होंने शुरू किया है ओपनिंग बैटिंग, और वो छक्का चूहा लगा रहे हैं हर एक दो महीने पर वो आते हैं यहाँ शतक मारने के फेर में हैं, और यहाँ सभी सीटों पर उनका पूरी नज़र है।
हम्म।
पच्चीस सीट तो जीत रही है भाजपा, अन्य सीटों पर जो जदयू के पास थी, एमपी है, सिटिंग एमपी।
हम्म। हम्म। देखिए, अमित शाह की एक हमको भी और रणनीति समझ आ रही है कि देखिए वो जो जितने बार भी उन्होंने दौरे किए कुछ ना कुछ वो RCP singh देखिए नीतीश को छोड़कर आ गए, महागठबंधन को छोड़ दिया। अभी Jitan Ram Manjhi भी बीजेपी के साथ आ गए, upendra kushwaha, मतलब बड़े-बड़े वो नेता जो कह, कहा जा रहा था कि महागठबंधन के साथ होंगे, तो कहीं ना कहीं वो छोटी-छोटी पार्टियों को महागठबंधन से तोड़कर जिस तरह से NDA में शामिल कर रहे हैं और NDA को मजबूत कर रहे हैं। NDA है लेकिन बीजेपी चेहरा बीजेपी का ही दिखता है NDA होकर भी।
नरेंद्र Modi, जिसकी वजह से वो सामने चेहरा आता है। इससे पहले भी NDA, इससे पहले जब अटल बिहारी वाजपेयी नेतृत्व करते थे, लाल कृष्ण आडवाणी ने नेतृत्व करते थे, तो NDA शब्द बहुत कम लोग जानते थे।
हम्म।
आज भी INDIA आया है तो NDA बहुत लोग मतलब चर्चा में है, बीजेपी ही चर्चा में रहता था, क्योंकि बीजेपी एक बड़ी पार्टी है और उनमें एक बड़ा नेता हमेशा आगे रहता है, अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, फिर अब नरेंद्र Modi. और जो उनकी छोटी पार्टी होती है ना, उसमें बड़ा नेता नहीं है। आप INDIA Alliance में देखिए उनमें बड़ा नेता कौन है, आप देखिए Nitish Kumar भी बड़े नेता हैं क्योंकि बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं, Lalu Yadav बड़े नेता, बड़ा नेता हैं, Rahul gandhi हैं, तो ये बड़े बड़े नेता उसमें कई लोग हैं, तो इसलिए उसमें बिखराव जैसा स्थिति दिखता है और NDA में एकजुटता जैसा स्थिति दिखता है कि बिखराव है कि वहाँ कहीं कहीं वहाँ बिसात है, भाई कौन बिसात कब कौन खेले कब चला जाए, यहाँ एक ही है, एक ही है, वन मैन आर्मी।
हम्म। चलिए हम लोग इस चर्चा को फिलहाल यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन आप देख लीजिए कि जिस तरीके से एक एक वोटर को साधना, अपने एक एक कमज़ोर विधानसभा क्षेत्र को, एक एक लोकसभा क्षेत्र पर नज़र रखना और वहाँ के लिए अलग से रणनीति बनाना, ये काम कर रहे हैं yogi adityanath और अमित शाह। और इसीलिए यूपी और बिहार दोनों अहम हैं बीजेपी के लिए, NDA के लिए, और यही दोनों जगह से गच्चा खाएगा INDIA Alliance. आगे भी हम खबरें लेकर आएंगे, फिलहाल इसको यही समाप्त करते हैं इस चर्चा को। हमारे साथ यूं ही जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब।